जय हिंद दोस्तों, मैं ऋतिक राज स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel form fill up की नॉलेज में। दोस्तों सबसे देखिए, रोज़गार का कोई भी अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो जो सबसे फेमस वेबसाइट है उसका नाम है सरकारी रिजल्ट। जो सबसे फेमस वेबसाइट है इसका नाम है सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम। इसी से हम आपको आज यूपी मेट्रो में फॉर्म निकला हुआ है, UP metro rail corporation PVT LTD limited में फॉर्म निकला हुआ है। पीवीटी नहीं एलटीडी है, केवल लिमिटेड है। तो हम इसी में फॉर्म भर के अप्लाई करके बताएंगे। तो अपना गूगल ओपन कीजिएगा और सरकारी रिजल्ट सर्च कीजिएगा। अब जैसे ही सरकारी रिजल्ट सर्च करेंगे तो आप देखिए ऐसा लोगो आएगा, सब लोगों को पता होगा डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम। इस पर हम क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद अब जैसे ही हम इसको क्लिक करेंगे तो ऐसा फेस खुल के आएगा सरकारी रिजल्ट। और यहाँ पे देखिए इसमें तीन फेस होते हैं, तीन कॉर्नर होते हैं, एक रिजल्ट, एक एडमिट कार्ड और एक लेटेस्ट जॉब। लेटेस्ट जॉब में आज ही से अप्लाई शुरू हुआ है, यानी कि एक नवंबर 2022 से अप्लाई शुरू हुआ है। UP metro various post online form, इस पर हम क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद जो भी डिटेल्स जानकारी नोटिफिकेशन समझिए, एक प्रकार का नोटिफिकेशन पीडीएफ होता है, वो खुल के आ जाएगा। देखिए यहाँ पे UP metro assistant manager JE accountant assistant recruitment apply online for. अब यहाँ पे हम इसको स्क्रॉल करके आएंगे तो देखिए अप्लीकेशन स्टार्ट होगा एक तारीख ग्यारहवां महीना 2022, मतलब स्टार्ट हो गया है आज से। लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन तीस तारीख ग्यारहवां महीना 2022, यानी कि तीस दिन अप्लाई करने का डेट दिया जाएगा। फी पेमेंट लास्ट डेट तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस, एग्जाम डेट दो तीन जनवरी दो हज़ार तेईस। और यहाँ पे देखिए जनरल ओबी ओबीसी डब्ल्यू एस को पाँच सौ नब्बे रुपये का फी देना है, एस सी एस टी को दो सौ छत्तीस रुपये का फी देना है। एडमिट कार्ड जो है वो पंद्रह दिसंबर 2022 को आएगा। असिस्टेंट मैनेजर सिविल में सोलह पोस्ट हैं, बीई या बीटेक डिग्री चाहिए सिविल से साठ परसेंट नंबर के साथ। असिस्टेंट मैनेजर इलेक्ट्रिकल में आठ पोस्ट हैं, बीई बीटेक चाहिए, मतलब इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स से साठ परसेंट नंबर के साथ, एस सी एस टी को पचास percent number. Assistant manager C and T में पाँच सीट हैं, बीई बीटेक चाहिए साठ परसेंट नंबर के साथ। असिस्टेंट मैनेजर अकाउंट में सीए एग्जाम पास चाहिए, एक सीट है। जूनियर इंजीनियर सिविल में सबसे अधिक पोस्ट हैं तैंतालीस, सबसे अधिक पोस्ट जूनियर इंजीनियर सिविल में नहीं है, तैंतालीस पोस्ट हैं इसमें। और सिविल इंजीनियरिंग चाहिए मिनिमम साठ परसेंट नंबर के साथ डिप्लोमा में। जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल है उनचास पोस्ट है, डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और electrical and electronics engineering with minimum साठ percent number. Junior engineer C and T में सत्रह सीट हैं, engineering diploma in electronics engineering and electronics communication equivalent with minimum साठ परसेंट नंबर। अकाउंट असिस्टेंट में दो पोस्ट हैं, बैचलर डिग्री चाहिए कॉमर्स से विथ पर साठ परसेंट नंबर के साथ। ऑफिस असिस्टेंट एचआर में एक पोस्ट है, bachelor degree in any stream with minimum साठ परसेंट नंबर के साथ। तो आप नोटिफिकेशन समझ गए हैं कि कौन कौन बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए अप्लाई ऑनलाइन पे यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, इसको क्लिक here करेंगे। अब जैसे ही हम क्लिक here करेंगे तो यहाँ पे देखिए दो कॉर्नर दिखाई दे रहा है, दो चीज़ दिखाई दे रहा है, click here to registration form और एग्जिटिंग यूजर क्लिक here, मतलब जो रजिस्टर हो गए हैं वो क्लिक करें नीचे, और जो रजिस्टर नहीं है वो यहाँ पे क्लिक करते हैं। हम शुरू से स्टार्ट करते हैं, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ये लोड हो रहा है। सौ परसेंट होने के बाद ये फेस हमारे सामने खुल के आएगा। सौ परसेंट लोड लोड हो गया। अब यहाँ पे एक आ रहा है काइंडली ये इंस्ट्रक्शन है इसका, इसको हम क्लोज करते हैं। और क्लोज करने के बाद यहाँ पे देखिए रजिस्टर टू गेट, यहाँ पे देखिए आप अब जैसे आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, अब जो क्वालिफिकेशन आप फिल फुल करेंगे, मतलब जो आपके पास क्वालिफिकेशन है उसी के अकॉर्डिंग आप पोस्ट सेलेक्ट कीजिएगा, गलत मत सेलेक्ट कीजिएगा, नहीं तो आपको निकाल दिया जाता है जॉब से। ऐसा मत कीजिएगा कि आपके पास क्वालिफिकेशन कुछ और है और अप्लाई कुछ और पोस्ट में कर दिए। तो एक बार अच्छे से इसका इसको पढ़ लीजिएगा। Assistant manager civil, assistant manager electrical, assistant manager C N T, assistant manager accountants, ये सब बैचलर डिग्री के लिए जितना में असिस्टेंट लगा है। जूनियर इंजीनियर सिविल डिप्लोमा में सिविल चाहिए, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा चाहिए इलेक्ट्रिकल से, जूनियर इंजीनियर एस एन टी इसको इलेक्ट्रॉनिक्स चाहिए, अकाउंटेंट असिस्टेंट, ऑफिसर असिस्टेंट, ये सब में फिर नीचे दो पोस्ट और ऊपर के पांच पोस्ट में बैचलर डिग्री चाहिए, बीच का तीन पोस्ट जो है जिसमें डिप्लोमा चाहिए। तो हम यहाँ पे junior engineer S N T पे सिलेक्ट कर लेते हैं। अब देखिए आप लोग को मतलब जो पोस्ट आप फिल फुल करते हैं वो सिलेक्ट कीजिएगा, हम बस डमी के लिए आपको बता रहे हैं। तो यहाँ पे जैसे ही आप जूनियर इंजीनियर जो भी पोस्ट आप सिलेक्ट करेंगे उसका पोस्ट कोड यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अपना नाम डालिएगा, फिर यहाँ पे देखिए यहाँ पे कैंडिडेट्स नेम आपको डालना है, फिर कैंडिडेट्स नेम के बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, अब डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है एक ग्यारह दो हज़ार बाईस को यहाँ पे काउंट किया जाएगा आपका डेट ऑफ बर्थ। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ के यहाँ पे देखिए इधर बनाया गया है, इसमें सेलेक्ट कीजिएगा और फिर डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करना है। तो हम अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल कर लेते हैं। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आइएगा और अपना डमी के तौर पे हमने मोबाइल नंबर लिख रखा है, यहाँ पे एक अपना मोबाइल नंबर लिख दीजिएगा, फिर कंफर्म मोबाइल नंबर लिख दीजिएगा, फिर यहाँ पे ईमेल आईडी लिख दीजिएगा, फिर कंफर्म ईमेल आईडी लिख दीजिएगा और यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक कीजिएगा। अब जैसे ही जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ऐसा एक फेस खुल के आएगा जिसमें कैप्चा वेरिफिकेशन के लिए बोलेगा ओटीपी चाहिए तो पहले यहाँ पे कैप्चा फिल कीजिए, उसके बाद ही आपको ओटीपी मिलेगा। तो हम जो भी कैप्चा यहाँ पे दिखाई दे रहा है उसको इस बॉक्स में फिल करके और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। अब जैसे ही हम सबमिट पे क्लिक करेंगे तो बोलेगा kindly use OTP receive on your mobile number और ईमेल एड्रेस। हम इसको ओके करेंगे और ओके करने के बाद यहाँ पे नीचे इसको स्क्रॉल करके आएंगे और स्क्रॉल करके आने के बाद जो भी आपके मोबाइल फ़ोन पे ओटीपी प्राप्त हुआ है उस ओटीपी को यहाँ पे इंटर ओटीपी पे डाल के और यहाँ पे वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करना है। अब जैसे ही हम वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो बोलेगा OTP has been validate successfully. हम इसको ओके करेंगे और ओके करने के बाद यहाँ पे नीचे आएंगे और यहाँ पे एक डिक्लेरेशन दिया है जिसको घोषणा बोलते हैं, इस घोषणा को टिक करेंगे। करने के बाद जो भी कैप्चा यहाँ पे दिखाई दे रहा है उस कैप्चा को यहाँ पे फिल कर लीजिएगा और कैप्चा को फिल करने के बाद यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक कीजिएगा। अब जैसे ही हम वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोलेगा आपका क्या क्या चीज़ सही है, हम सबको टिक कर लेते हैं। सबको टिक करने के बाद यहाँ पे हम सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब सबमिट पे क्लिक करने के बाद बोल रहा है the information submit can be modified, click okay. तो हम यहाँ पे ओके क्लिक करेंगे। अब ओके पे क्लिक करने के बाद जैसे ही हम ओके पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करने के बाद ऐसा इंस्ट्रक्शन खुल के आएगा जिसको हम यहाँ से काट सकते हैं या क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस रजिस्ट्रेशन और यहाँ पे दिखा देगा एप्लीकेशन नंबर, कैंडिडेट्स नेम और किस पोस्ट के लिए अप्लाई किए थे, डेट ऑफ बर्थ क्या था, पोस्ट कोड क्या था, ईमेल आईडी क्या था, ये सब यहाँ से देख लीजिएगा। और देखने के बाद देखने के बाद यहाँ पे ऊपर में दो ऑप्शन मिलेगा आपको, एक लॉग आउट, एक गो टू एप्लीकेशन। तो हम यहाँ पे गो टू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम गो टू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोड होके एक और हमारे सामने देखिए यहाँ पे लोड हो रहा है, एक नया फेस खुल के आएगा। यहाँ पे इसको हम क्लोज करेंगे इस इंस्ट्रक्शन का, और क्लोज करने के बाद यहाँ पे देखिए आपका एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर दिखा देगा। और यहाँ पे सबसे पहले जो चीज़ भरना है वो बोल रहा है एग्जामिनेशन सेंटर। आप एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ पे देना चाहते हैं उसको यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा। यहाँ पे आपको तीन एग्जामिनेशन सेंटर चूज करना है, तो हमने पहले में गोरखपुर चूज कर लिया, फिर लखनऊ चूज कर लिया, फिर प्रयागराज चूज कर लिया। आप अपने अकॉर्डिंग सेंटर चूज कर लीजिएगा, जो भी आपके घर से नियरेस्ट पड़ता है वहीं पे सेंटर चूज करिएगा। आपको तीन एग्जामिनेशन सेंटर चूज करना है, जिसमें मैंने जैसे एग्जांपल के तौर पे बताया है, गोरखपुर मैंने पहले चूज किया, फिर लखनऊ चूज किया, फिर प्रयागराज चूज किया है। तो आप अपने अकॉर्डिंग चूज कीजिएगा, ना कि मेरा कॉपी कीजिएगा। जिससे आपको आपके घर से जो भी नियरेस्ट है वहाँ पे आप चूज कर लीजिएगा। एक बात ध्यान रहे, आप किसी भी स्टेट से फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं लेकिन एग्जामिनेशन सेंटर यूपी में ही पड़ेगा, यानी कि उत्तर प्रदेश में ही पड़ेगा। एग्जामिनेशन सेंटर चूज करने के बाद बोलेगा are you U P M R C L regular employee. इसके कहने का मतलब है कि क्या आप Uttar Pradesh metro rail corporation limited के रेगुलर वो मतलब वर्कर हैं, तो आप इसको यस नो कर दीजिएगा, है तो यस कीजिएगा और इसका जानकारी दीजिएगा, नहीं है तो इसको नो कर दीजिएगा। उसके बाद बोल रहा है are you a domicile of Uttar Pradesh, क्या आप उत्तर प्रदेश राज्य के निवासी हैं, तो इसको भी आप हैं तो यस कीजिएगा, नहीं तो नो कीजिएगा। उसके बाद बोल रहा है कि अप्लाई कैटेगरी, आप किस कैटेगरी से फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, तो अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी नहीं हैं तो यहाँ पे एक ही कैटेगरी आएगा, वो कैटेगरी है वो केवल और केवल जनरल होगा, यूआर होगा। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे एक ही कैटेगरी आएगा, वो यूआर आएगा। और अगर आप देखिए यहाँ पे यूआर आ रहा है तो हम यहाँ पे यूआर सेलेक्ट कर लिए हैं, मैं आपको दिखाया यूआर सेलेक्ट कर। उसके बाद बोल रहा है कि आप जेंडर, आप क्या हैं, आपका मतलब लिंग क्या है, जनरल मेल एंड फीमेल, आप जो भी हैं, तो हम यहाँ पे मेल हैं तो हम मेल सेलेक्ट कर लेते हैं। और ये सब सेलेक्ट करने के बाद नीचे में आपका डेट ऑफ बर्थ दिखा देगा और एज एज ऑन एक ग्यारह दो हज़ार बाईस को आप कितना साल का हो रहे हैं ये भी यहाँ पे काउंट करके दिखा देगा। और यहाँ पे इसको आप सबको फिल करने के बाद यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा। अब जैसे ही हम सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो बोलेगा डाटा सेव्ड सक्सेसफुली, हम इसको ओके करेंगे और ओके करने के बाद यहाँ पे देखिए फिर यहाँ पे फिर हम शुरू से एक फॉर्म खुल के आ गया जिसको हम पर्सनल डिटेल्स बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए फिर आपका नाम दिखा देगा, फिर यहाँ पे आपको मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है। आप मतलब क्या है, विवाहित है या मैरिड है या अनमैरिड है, तो हम अनमैरिड हैं तो हम यहाँ पे अनमैरिड सेलेक्ट कर लेते हैं। अनमैरिड सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपने पिताजी का नाम देना है, मतलब पापा का नाम देना है मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट के आधार पे। फिर मदर्स नेम यानी कि माँ का नाम देना है। फिर माँ का नाम लिखने के बाद यहाँ पे नेशनलिटी, नेशनलिटी बोले तो आप राष्ट्रीयता, आप कहाँ के मूल निवासी हैं, इंडियन है तो यहाँ पे इंडियन ही अप्लाई करेगा फॉर्म, तो क्योंकि इंडिया का ही फॉर्म है तो यहाँ पे इंडियन सेलेक्ट कर दीजिएगा। उसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपका मोबाइल नंबर दिखा देगा और यहाँ पे एक ऑल्टरनेट मोबाइल नंबर अगर आपको देना है तो ये ऑप्शनल है, यहाँ पे दे सकते हैं। ऑल्टरनेट ईमेल देना है तो यहाँ पे एक ऑल्टरनेट ईमेल दे दीजिएगा। फिर यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स में सभी जानकारी को फिल कर दीजिएगा। फिल करने के बाद यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा। अब जैसे ही हम सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो फिर हमारा ये भी पर्सनल डिटेल्स भी सेव हो जाएगा। उसके बाद कम्युनिकेशन डिटेल्स आएगा जिसमें आपको एड्रेस फिल करना है। एड्रेस लाइन वन में अपना एड्रेस फिल कीजिए। उसके बाद यहाँ पे कंट्री फिल कीजिए। फिर यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कीजिए, आप किस स्टेट के डोमिसा मतलब निवासी हैं, अस्थायी निवासी हैं, आपका आधार कार्ड का जो एड्रेस है वहीं सेलेक्ट कीजिएगा, मतलब अन्यथा दूसरा एड्रेस सेलेक्ट में। फिर आप उस स्टेट में किस डिस्ट्रिक्ट से आते हैं वो सिलेक्ट कीजिएगा, अपना पिन कोड सेलेक्ट कीजिएगा, अपना एड्रेस अच्छे से फिल कीजिएगा जहाँ से आप निवास करते हैं। उसके बाद बोलेगा नीचे पिन कोड के नीचे बोलेगा is permanent address same as correspondence address. तो अगर आपका दोनों एड्रेस सेम है तो यहाँ पे यस पे टिक कीजिएगा, नहीं तो नो पे टिक कीजिएगा। तो मेरा दोनों है सेम है तो हम यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे। यस पे क्लिक करने के बाद हम फिर नीचे इसको स्क्रॉल करके आएंगे तो फिर यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन रहेगा। फिर हम इसको सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अब जैसे ही हम सेव एंड नेक्स्ट करेंगे फिर यहाँ पे बोलेगा डाटा सेव्ड सक्सेसफुली, तो हम यहाँ पे इसको ओके करेंगे और ओके करने के बाद हम यहाँ पे फिर अपना जानकारी देंगे क्वालिफिकेशन की। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में क्वालिफिकेशन डिटेल्स में आपको सबसे पहले मैट्रिकुलेशन टेंथ का डिटेल्स फिल करना मैंडेटरी है। तो आप नेम ऑफ the board, आप जिस बोर्ड से पढ़ाई किए हैं, जैसे मैं बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड से पढ़ाई किया हूँ तो यहाँ पे लिख दिया हूँ। डेट ऑफ पासिंग, आपके मार्कशीट पे जो डेट होगा वो डेट यहाँ पे लिख दीजिएगा। इंस्टीट्यूट नेम, आप किस स्कूल या कॉलेज से पढ़े थे उसका नाम लिख दीजिएगा। कौन कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ाया गया था ये लिख दीजिएगा। और परसेंटेज, आपके कितना परसेंट नंबर था वो यहाँ पे लिख दीजिएगा। फिर इंटरमीडिएट ट्वेल्थ, इसका जानकारी फिल करना कोई मैंडेटरी नहीं है। अगर आप ग्रेजुएशन लेवल पे अप्लाई करते हैं तो मैंडेटरी है। जिसमें मैं डिप्लोमा लेवल पे अप्लाई कर रहा हूँ तो डिप्लोमा लेवल के लिए टेंथ पे और टेंथ और डिप्लोमा बीच में ट्वेल्थ क्या करेगा, लेकिन मैं ट्वेल्थ भी किया हूँ तो यहाँ पे ट्वेल्थ का जैसे जानकारी मैं फिल किया हूँ, किस बोर्ड से किए हैं उस बोर्ड का नाम लिख दीजिएगा। डेट ऑफ पासिंग, आपके मार्कशीट पे जो डेट है वो लिख दीजिएगा। और यहाँ पे देखिए फिर यहाँ पे मैंने लिख दिया अपना स्कूल का नाम लिख दिया इंस्टीट्यूट नेम में, और फिर सब्जेक्ट, आप कौन कौन से सब्जेक्ट ट्वेल्थ में पढ़े थे वो लिख दीजिएगा। परसेंटेज आपका कितना था वो लिख दीजिएगा। और फिर एसेंशियल क्वालिफिकेशन में थ्री ईयर डिप्लोमा है तो यहाँ पे ये थ्री ईयर डिप्लोमा आप जिस भी ब्रांच से पोस्ट, जिस भी पोस्ट वाले ब्रांच से अप्लाई कर रहे हैं वो ऑटोमेटिक रहेगा। डेट ऑफ पासिंग आपको सिलेक्ट करना है और किस इंस्टीट्यूट से किए हैं वो सिलेक्ट करना है और परसेंटेज सेलेक्ट करना है। वो करने के बाद बोलेगा Have you completed any other highest qualification, तो आप इसको यस कीजिए या नो कीजिए। अगर है तो इसको यहाँ पे यस कीजिए और उस कोर्स का नाम डालिए, नहीं है तो यहाँ पे नो कर दीजिए और यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अब सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे बोलेगा डाटा सेव्ड सक्सेसफुली, इसको फिर हम ओके करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे हम इसको स्क्रॉल करके आगे आएंगे तो यहाँ पे देखिए upload your recent passport size colour photograph not more than तीन मंथ्स एगो, मतलब तीन मंथ से पुराना फोटो नहीं होना चाहिए। ये यहाँ पे क्लिक here to upload पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ये जो टर्म एंड कंडीशन है यहाँ पे दो नंबर पे पढ़ सकते हैं। Size of the image should be minimum पचास के बी एंड मैक्सिमम अस्सी के बी का होना चाहिए। और ये सब इसका टर्म एंड कंडीशन है, आप इसको पढ़िएगा और यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक कीजिएगा और जो भी आपका पचास के अस्सी के बी के बीच में फ़ोटो है उस फोटो को यहाँ पे सिलेक्ट कीजिएगा और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे इसको क्लोज़ कीजिएगा और क्लोज़ करने के बाद ये फोटो अपलोड हो गया। और फिर यहाँ पे अपलोड your scanner signature, और फिर हम सिग्नेचर पे जब हम करेंगे तो सिग्नेचर 10 से 30 के बी के बीच होना चाहिए। हम फिर यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करेंगे और ब्राउज पे क्लिक करने के बाद जो भी मेरा सिग्नेचर है, जैसे मेरा ये सिग्नेचर है, हम इस सिग्नेचर को अपलोड करेंगे और यहाँ पे क्लोज़ करेंगे। और क्लोज़ करने के बाद हमारा दोनों चीज़ अपलोड हो गया, यानी कि फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड हो गया। दोनों पे यहाँ पे सही का टिक दिखा देगा और व्यू व्यू का ऑप्शन होगा, इसका मतलब दोनों हमारा सक्सेसफुली अप्लाई हो गया होगा। और इसका यहाँ पे देखिए कैंडिडेट्स नेम, यहाँ पे आपका नाम दिखा देगा और applicable fee R S including of R S मतलब जी एस टी, मतलब गवर्नमेंट का टैक्स है पाँच सौ नब्बे रुपया पे करना है, इसमें अठारह परसेंट जी एस टी है। और यहाँ पे डिक्लेरेशन को I agree कीजिएगा और I agree करने के बाद यहाँ पे कैप्चा फिल कीजिएगा। और कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन है, एक बैक, एक प्रीव्यू, एक सबमिट। तो हम यहाँ पे पहले प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं। अब जैसे ही हम प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद आप जो भी अपलोड किए हैं फोटो, सिग्नेचर, जो भी आपका जितना भी qualification details, mobile number, alternate mobile number, अपना एड्रेस, प्रेजेंट परमानेंट, जो भी एड्रेस आप फिल किए हैं वो सब दिखा देगा। यहाँ पे सिग्नेचर दिखा देगा नीचे में और यहाँ पे डिक्लेरेशन भी दिखा देगा आप कितने डिक्लेरेशन को किए किए हैं। और यहाँ पे देखिए एक प्रीव्यू में यहाँ प्रीव्यू आप खोले हैं और यहाँ पे कट्टिस का निशान है, इस कट्टिस को निशान को यहाँ पे टिक कीजिएगा और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। बोलेगा please view photograph before submit, तो यहाँ पे ओके कीजिएगा। मतलब बोल रहा है कि आप एक बार फोटोग्राफ जो है इसको यहाँ पे व्यू पे क्लिक कर लीजिए। तो हम यहाँ पे व्यू पे क्लिक कर लेते हैं और व्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक करना है। अब जैसे ही हम सबमिट पे क्लिक करेंगे तो वो डायरेक्ट रीडायरेक्ट हमको करके S B I payment gateway पर लेके चल जाएगा। तो S B I payment gateway खुलने के बाद आप S B I net banking से जीरो रुपया चार्ज पे पेमेंट कर सकते हैं। अदर बैंक नेट बैंकिंग से सत्रह रुपया चार्ज लगेगा। स्टेट बैंक डेबिट कार्ड से जीरो रुपया, अदर बैंक डेबिट कार्ड से जीरो रुपया, क्रेडिट कार्ड से बारह रुपया अंठानवे पैसा, यू पी आई से जीरो रुपया।
तो इसमें से आपको जिस भी माध्यम से पेमेंट करना है उस माध्यम से आप पेमेंट कर लीजिएगा। तो दोस्तों आप सक्सेसफुली आपको पता चल गया है कि यूपी मेट्रो रेल कॉरपोरेशन का फॉर्म कैसे भरें। अगर मेरी दी गई जानकारी आपको पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। मिलता हूँ मैं एक और नए वीडियो में एक और नए फॉर्म के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों आप सबों का। वीडियो को पूरा वॉच कीजिए।